मैं अभी प्रेगनेंसी रूम दिखाता हूँ, कोई भी ब्रीडर अपना प्रेगनेंसी रूम या डिलिवरी रूम नहीं दिखाता, लेकिन मैं आप सबको जो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं ये, जो नए इस कैनल के काम से जुड़ना चाहते हैं, मैं उन्हें गाइड करने क के लिए, एजुकेट करने के लिए बता रहा हूँ, ताकि वो मेरे भाई किसी लॉस में ना जाएं और अच्छे से अच्छी प्रोड्यूसिंग कर सकें अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो सबसे पहले लाई से सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम अमारे चैनल पे पैट्स रिलेटिड वीडियो बढ़ाते हैं, और एक एनिमल नीव सीरीज भी चलाते हैं, तो आम इसे चेक आउट कर सकते है मारे चैनल में मैं सुनील भाटिया भाटिया कैनल का ओनर हमारा कैनल जो लोकेटिड है नीलो खेडी डिस्टिक करनाल अरियाना में हम सन 2000 से एराउंड इस बिजनस के अंदर हैं और 18 से 20 साल होगे हमें ब्रीडिंग करते हुए तो आज हम कुछ ब्रीडिंग के बारे में बात करेंगे कि जैस जादाध डिमांड है डाग्स की आउट अनद करता है तौं यहां पर अपने ब्रीड करते हैं ब्रीडिंग बार से डॉग इंपोर्ड कराते न उसके बाद ब्रीडिंग यहां पर करते हैं 18-20 साल से हम यहां पर कर रहे हैं तो आजकल बहुत नए नए लोग कुछ यंग लड़के बहुत से लोग इस बिजनस से जुड़ रहे हैं लेकिन उनको यह नहीं पता कि हमें कितने डॉग रखने चाहिए स्टार्टिंग में कैसे रखने चाहिए उनका जो टेक कियर है वो कैसे करना चाहिए क्या उनका वेक्सिनेशन होता है और कैसे उनका रखर खाव होता है उसके बारे में उनको ग्यान नहीं होता कुछ ट्रेडर के पास जाके वो डॉग ले लेते हैं लेकिन एक दो तीन साल के बाद ही या तो ब्रीड का स्टेंडर्ड बिगार देते हैं या ब्रीड को खराब कर देते हैं और खुद भी काफी लॉस में चले जाते हैं तो आज मैं यही बताऊंगा कि आपने जो भी अगर ये कैनल का काम स्टार्ट करना है आपने तो अच्छे ब्रीडर के पास एक, दो, चार डोग according to your budget, according to your capability, according to your space आप वो लीजिए उसके बाद उस ब्रीड के बारे में अच्छा सा ग्यान प्रापत कीजिए और उसके बाद आप ब्रीडिंग स्टार्ट कीजिए ब्रीड ये आप देखिए कि आपको पपी से लेना है या semi-adult लेना है या सीधा ही adult पर्चेस करना है आप कम से कम दो या तीन females रख सकते हैं starting में क्योंकि आप starting में male लेने का आपको फाइदा नहीं होता जो जिसे हम stud dog कहते हैं क्योंकि 10 females के उपर आपको एक dog रखना चलिए क्योंकि starting में आपके पास जो बाहर से females cross होने नहीं है starting में आपके पास 2-4-5 females होंगी आपको उनी से ही knowledge आती रहेगी कि हमें कैसे breed करना है जब female deliver करती है pups तो उसके pups कैसे करवाने हैं और कैसे उनको तयार करना है 35-40 दिन तक 50 दिन तक जब तक आपको खुद ही knowledge नहीं होगी तब आप customer को तब तक आप कैसे satisfy करेंगे या customer को dog deliver करते समय उसका जो सब vaccination रख रखाव नहीं बता पाएंगे तो अगर आपको अच्छा breeder बनना है तो कम से कम दो या चार dog starting में लेके well breed की उससे starting में breed करा सकते हैं उसके बाद अभी हम आपको दिखाएंगे अपने channel में कि उनके cages कैसे बनाते हैं और कैसे बने रहने चाहिए गर्मी में उनका कैसे होना चाहिए और सर्दियों में कैसे उनका जो है की बचाव होना चाहिए उनका जो floor वगेरा है mats वगेरा है क्या system रहना चाहिए जो dogs के cage हैं वो at least 6 by 10, 6 foot उनकी चड़ाई हो और 10 foot उनकी लंबाई हो ताकि dog अगर घूमना चाहिए घूमले cage के अंदर potty कर लेता है वो या सुसू कर लेता है एक जगा तो उसमें खुद गंदा ना हो और वो अराम से बैठ सके 6 by 10 का एक idle size होना चाहिए जो की KCI का भी standard है dog को proper time to time उसकी brushing होनी चाहिए अगर गर्मी है तो गर्मी में आप तिन में तीन बार बात करा सकते हो dog को सर्दी है सर्दी में week में एक बार या धूप मिकले तो आप उसको बात करा सकते हो बाकी जो kennel का जो बनाने का structure है वो हम कि हमने किस तरह से construction पर रखिये करना और dog के लिए काफी convenient रहता है इस तरह का structure बनाना आईए please यह तिस एक पाइस छेवाए दस पाइस तरह साइस है यह लंबा है रखियाए कि जित्सी बड़ी जेड वेडू और आमसे गूसा दिये नुम्हेट कर सकते हैं यह देखिया पर यह एक में हम दो दो पैस भी रख सकते हैं अब यह गर्मी है तो उने शीव कर आ रख थे अड़ा आप डॉक कन्वीन रहे सब डॉक्स के उपर फैन में अपने आपर आपर आप यह देखिये यह परीड है मैसके लगी आप यह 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 आराम से उन्हों पर्याप कुछ नहिसुस कर रहा है इसके नीचे मागल का फर्ष है कि सुपेशान क्लीनिक हो जाए है और आप से गूंफिर सकता है इसके हमें अराम से अब देखने है अब यह देखने है अब यह देखिये सेंट पर नाड है लेकिन अभी इसके बाल बेकुछ शेव करा रखे हैं और डॉक्स के ताकि डॉक्स है जो गर्मियों के डॉक्स क तो उसके हेर्स की वज़ा से कोई स्किन इशू ना हो कोई स्किन की प्राबलम ना हो इसलिए हमने इन्हें शेव करा रखा है और टाइम टू टाइम इनकी जो स्किन की मेडिसिन होती है इनको टिक फ्लीस ना लगे इस इन बू लगा दी जाती है और यह जो हमने मार्बल का लगा रखा है ये इसलिए लगा रखा है क्योंकि कच्छी मिटी के उपर सबसे ज़्यादा डॉक्स को टिक्स कर शुए है इसलिए हमने ये मार्भल का फर्ष लगा रखा है लगा रखा है ये इसलिए हमने बड़े बालों वाला सेंड बरनाड नहीं लेना लेकिन वो सेंड बरनाड लवर होते हैं तो उनके लिए हमने ये शौट हेर सेंड बरनाड अमेरिका से इंपोर्ट कराया और बहुत अच्छे पोपी प्रड्यूच करता है मेटिंग के लिए भी अवेलेबल है कोई भी आके करा दो अच्छी प्रूवन फीमेल ये हमारे लॉंग हेर सेंड बरनाड है इनके सबके हमने हेर्स कटा रखे है अभी हेड लेकिन इनके जो हेड है वो आपको दिख रहे होंगे एक दब प्रॉपर मार्किंग प्रॉपर क्वालिटी हर चीज ये इंग्लिश मेस्टे फीमेल है अभी लास्ट मन्थ इसने लिटर दिया था और अल्मोस्ट सब पपी सेल हो गए है यह अमारिकन पिटबुल वो देखे पीछे वो कूलर चल रहे हैं बड़े जो पूरे शेड को कूल करते हैं इसमें बहुत बड़ी-बड़ी मोटर्स लगी हुई है और वाटरफोल पानी का बहुत अच्छा जो है पंप लगा रखे हैं ताकि जो अंदर टेंप्रेचर है ग हो क्योंकि जो यह गर्मी का मुसम होता है जिसमें यह लू वगारा चलती है तो इसमें यह कूलर ही डॉग्स को जो है उनका जो टेंप्रेचर है वो डाउन रख सकते हैं बाकि आप यह कैनल देख रहे हैं यह इसके जो कैबिन्स हैं कैबिन्स के बाहर नालियां बना रखी ह हैं ताकि डॉग कोई अंदर जो पॉटी कर देता है तो वो पॉटी अराम से साफ करके और सीवरेज तक पहुंच जाए और डॉग कोई गंदा ना हो इसके पीछे हमने ग्राउन बना रखा है जहां पे नॉर्मल डॉग्स घूमते हैं सुभा शाम को इवनिंग वॉग के लिए वो मैं दिखा देते हूं आपको वेसे यह पीछे जगा है स्पेस चोड़ रखा है हमने जहां पे डॉग्स सुभे शाम घूम लेते हैं मैं आपको अपने अभी प्रेग्नेंसी रूम दिखाता हूं कोई भी ब्रीडर अपना प्रेग्नेंसी रूम या डिलिवरी रूम नहीं दिखाता लेकिन मैं आप सबको जो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं ये जो नए इस कैनल के काम से जुड़ना चाहते हैं मैं उन्हें गाइड करने के लिए एजुकेट करने के लिए बता रहा हूं ताकि वो मेरे भाई किसी लॉस में ना जाएं और अच्छे से अच्छी प्रोड्यूसिंग कर सकें आईए प्लीज ये देखिए ये हमने कैनल बना रखे हैं जो कैबिन बना रखे हैं डॉक्स के चार बाए चा पाती लेकिन यहां पर हमने छोटे कैनल बनाया हूँ है आप ये देख रहे हैं ये फीमेल्स दो कंसीव हैं बिल्कुल अभी इन्होंने अपने निपल्स हो हैं शो कर दी हैं ये दोनों गोल्डन कलर की फीमेल है और मेरे चेंपिन डॉक से क्रॉस्ट हैं आईए अब देखि या कोई उसको उससे इंफेक्शन ना हो आईए अब आपको दिखाता हूँ ये अमेरिकन अकीता ये हमने 10 डेज हो गए मेट कर आ रखी है फीमेल अमेरिकन अकीता जो आपने डॉक देखा है मेरा अंदर इंडियन चेंपिन जॉय सन ओफ अमेरिकन इंपोर्ट ये उसी से मे मिट ना करें ज्यादा उचल पूस ना करें और राम से कंसीव हो अब मैं लेकर चलता हूँ आपको अपने डिलिवरी रूम में जहां पे फीमेल्स आफ्टर कंसीविंग चली जाती है डिलिवरी के टाइम आ जाईए जैसे अब ये फीमेल है इसके मैक्सिमम फाइव टू सि इसकी बैला ये बैठी है अराम से ये सेंड बर्नार्ड है इसने अभी तीन पहले ही पपीज दिया ये हमारे कुछ रेडी पपी पड़े हुआ है जो लास्ट लिटर के थे जो फीमेल्स बड़े कैनल में चली गई है ये उनके कुछ तीन चार पपीज रह गए हैं बाकि आल्मोस टॉक सब सेल हो चुका है ये श्ट हेर सेंड बर्नार्ड है अगर किसी को चाहिए हो तो इसमे एक देल और दो फीमेल्स लेफ्ट है हमारे पास एक लबराड़ का मेल लेफ्ट है लास्ट लिटर में तो वो फोर सेल एविलेबल है अगर किसी को चाहिए हो तो शॉर्ट हेर सेंड बर्नार्ड इंडियन चेंपियन जॉय ये अमेरिकन इंपोर्ट का बेटा है डिरेक्ट और इस प्रीड में दो कोट आते हैं एक बुली कोट और एक सिंगल कोट ये सिंगल कोट में है क्योंकि इंडिया का वैदर ऐसा नहीं है कि यहां पर यहाँ पर भूली कोट जो असानी से सर्वाइव कर से तोकि कोट कंडिशन्स और जो वैदर इश्यूज है उसकी वज़ा से भूली कोट में प्रॉब्लम्स आती है तो यह जो डॉग है हमारा सिंगल कोट में है और कही लोगों का जो गलत वहमी है कि अकीता बहुत अग्रेसिव होते है यह बहुत ही समझदार नौटी डॉग है और गाड डॉग भी बहुत अच्छा है और इसका आप देख रहे हैं यह maximum huge height में है हमारे पास कुछ लोग अकीता का standard खराब कर रहे हैं अकीता बेच रहे हैं लेकिन बहुत छोटे छोटे साइज के वह अकीता बनते हैं फिर लोग कहते हैं कि यह क्या है यह देखिए साइज इसका यह है हमारा dog English Mastiff और आप इसका साइज देख रहे हो अभी सिर्फ यह 17-18 महीने का ही हुआ है और लगभग इसकी हाइट है 34-35 इंच हाइट है इसकी ग्रेट देन के बाद second huge breed में English Mastiff को ही माना जाता है लगभग इनका जो body weight है वो 75-80 kg रहता है और इनका जो food intake है लगभग 700-800 ग्राम पर डे आपको जब भी पपिस चाहिए हो इसके हमारे पास heavy wrinkle में heavy bone size में puppies available आते हैं अब मैं ये बताना चाहूँगा आपको कि कुछ लोग समझते हैं कि breeding बहुत ही असान काम है हमने एक female lead उसे mate कराया and puppies who हमने sale किये that's all छुटती लेकिन breeding is not a easy task एक अच्छी female लेके उसके लिए एक अच्छा male ढूनना या तयार करना meeting के लिए उसके बाद जब pups होते हैं तो उनको pups को एक महीने तक हमें सारा दिन सारी राख देख रेक करनी पड़ती है उसके बाद जाके pups तयार होते हैं और उसके बाद जाके उन्हें जो क्या है कि अच्छे customer तक पहुचाया जाता है कुछ लोग सोचते हैं कि बस breeding कराई हमने और puppies हुए कैसे भी हुए जो भी हुए market में दिये और छुटी लेकिन ऐसा नहीं है female जब on season होती है on heat होती है उसका proper doctor check-up कराके उसके जो hormone level है चेक कराके उसके बाद उसे mate कराया जाता है उसके बाद उसके जो pups होते हैं तिन राच जाके mother feed कराके और उसके बाद seralic पर डाला जाता है उनको फिर dog food खिलाया जाता है पहली vaccination दी जाती है puppy डिक्वी उसके बाद आगे का जो सारा process है वो puppy को तियार किया जाता है और मैं ये बताना चाहूँगा साथ में आपको अगर आप अच्छे से breeding कर रहे हैं सबसे first step है आपका dog breeding का अगर आप अच्छे से breeding कर रहे हैं और आपके puppies में quality दिखती है healthy रहते हैं आपके puppies तो आपको market में उसे sale करने की मशक्कत नहीं रहती आप एक लिटर दो लिटर जब sale करेंगे उसके बाद customer में आपका जो वो विश्वास है customer का आपके उपर पका हो जाएगा और आपका एक brand name बन जाता है उसके बाद आप अपने puppies असानी से sale कर सकते हो आपको market के अंदर किसी जैसे और poultry business में या dairy business में आपको milk बेचने के लिए या कुछ भी मंडी जाना पड़ता है ये process करना पड़ता है वो इसमें ऐसा कुछ नहीं है इसमें अगर आपकी breeding level अच्छा है आप अच्छे puppy produce कर रहे हो एक डो लिटर तीन लिटर आपने जब बेच लिए customer जो क्या है फिर आपके पास references से आता है कि हमें वहाँ से puppy लेना है हमें उस channel से puppy लेना है वहाँ का puppy अच्छा है तो automatic आपका profit increase होगा बस first यह है कि आपकी breeding अच्छी होनी चाहिए और आप customer को cheat मत करो customer को अच्छा puppy दो जो भी दो बता के दो